गुड मॉर्निंग बच्चों, अब हम E.V.S में फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। हाफ मैंने रीड करवा दिया था, हाफ रह गया था, तो वो हम स्टार्ट करते हैं। We have five sense organ. हमारे पास कितने सेंस ऑर्गन होते हैं? Five. Eyes, ears, nose, tongue and skin. ये सारे हमारे क्या हैं? Sense organ. They help us to know the world. वे हमें दुनिया को जानने में मदद करते हैं। Our eyes help us to see things. हमारी आंखें या हमारी आईज चीज़ों को हमें देखने में मदद करती हैं। जैसे यहाँ मून दिया है, बटरफ्लाई, ट्री या पिक्चर्स दिए हैं, तो इनको क्या करते हैं हम? देखते हैं। और देखते किससे हैं? आईज से। नेक्स्ट यहाँ इंस्ट्रूमेंट दिए हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट दिए हैं। Our ears help us to hear. हमारे कान हमें सुनने में मदद करते हैं। जैसे इसमें म्यूजिक बजेगा तो हम किससे सुनेंगे? ईयर्स से। Our nose help us to smell things. हमारी नोज हमें चीज़ों को सूंघने में मदद करती है। जैसे यहाँ फूड दिया हुआ है, यहाँ डियो है, यहाँ फ्लावर्स है, तो इन सबको क्या करते हैं हम? सूंघते हैं। तो हमें किससे पता चलता है? नोज से। स्मेल किससे पता चलता है? Our tongue help us to taste. हमारी टंग हमें स्वाद लेने में मदद करती है। जैसे यहाँ चीज़ें दी हैं, जैसे केक दिया है, यहाँ क्या दिया है? लेमन, और यहाँ टॉफीज। तो हम क्या करते हैं, किससे स्वाद लेते हैं इन चीज़ों का? टंग से स्वाद लेते हैं। नेक्स्ट है our skin help us to feel things. हमारी स्किन चीज़ों को महसूस करने में हमारी मदद करती है। जैसे टी गर्म होती है तो हमें कैसे पता चलेगा? हम टच करेंगे तभी तो हमें पता चलेगा। तो किससे फील होगा हमें? स्किन से। जैसे हमारे कोई चीज़ चुभेगी तो हमें किससे फील होगा? स्किन से। और आइज, आइज को हम छुएंगे तो हमें कैसे पता चलेगा ये ठंडी है? तो हमें किससे पता चलेगा ये? स्किन। समराइज, हमने इस चैप्टर से क्या सीखा? तो देखिए, our body has many parts. हमारे शरीर के कई पार्ट हैं। Each part has its own work. प्रत्येक पार्ट अपना काम करता है।
We use different parts of our body to perform different activities. हम अपने शरीर के अलग अलग पार्ट का प्रयोग अलग अलग एक्टिविटीज परफॉर्म करने में करते हैं। We have five sense organ. हमारे पास कितने सेंस ऑर्गन हैं? फाइव। कौन कौन से? Eyes, ears, nose, tongue and skin. तो बच्चों, हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हम एक्सरसाइज करेंगे। मैंने आपको नोटबुक में कुछ वर्क दिया हुआ है, तो वो अब हम करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हमें करना क्या है। Write eight body parts in English and Hindi. Eight body parts करने किसमें? हिंदी एंड इंग्लिश में। तो हमने एट बॉडी पार्ट्स लिखा हुए हैं। चलिए रीड करते हैं। E Y E S eyes. Eyes means आंखें। E A R S ears. Ears means can't. N O S E nose. Nose means नाक। T O N G U E tongue. Tongue means जीभ। H E A D head. Head means सिर, सिर। S T O M A C H stomach, pet. Stomach means pet. H A N D hand. Hand means हाथ। हैंड मीन्स हाथ। L I P S lips. Lips means होठ। लिप्स मीन्स होठ। एक बार और आपको पढ़ा दूं मैं। आईज आंखें, ईयर्स कान, नोज नाक, टंग जीभ, हेड सिर, स्टमक पेट, हैंड हाथ। लास्ट वन is lips होठ। आपको ये नोटबुक में नोट करना है। ओके बेटा, बाय।